अब मनोज तिवारी जी, सीधे तौर पर आम आदमी पार्टी का यह कहना है कि ये जो झाग या फिर गाद नजर आ रही है जहरीली यमुना, इसके लिए हरियाणा या यूपी सरकार जिम्मेदार है, यानी कि बीजेपी की सरकार आम आदमी पार्टी को कोसना पूरी तरह से गलत है। क्या है इस पर जवाब आपका मनोज जी?
चित्रा जी, मैं जहां पे खड़ा हूं, ये इधर से यमुना, इधर से हरियाणा से पानी आ रहा है, ये हरियाणा से आ रहा है और मैं इस समय हरियाणा और दिल्ली के बॉर्डर पे खड़ा हूं, जहां पे पानी बिल्कुल साफ है। अब ये इनका कौन सा साइंस है जो बताता है कि जहां से पानी साफ आ रहा है और आगे चल के गंदा होता है उसमें पीछे वाले का दोष है? ये हमारे किसी पढ़ाई में आज तक हमको नहीं बताया गया।
आप कहां पर खड़े हैं मनोज जी?
हम यहाँ खड़े हैं, हमारा विधायक खड़ा है यहाँ के अजय महावर जी।
आप कहां पे खड़े हैं? आप कह रहे हैं कि यहीं से यमुना हरियाणा से पानी आता है और वो जगह पूरी तरह से साफ है।
अगर आप, मैं इस समय मैं इस समय सोनिया बिहार पे खड़ा हूँ, जहाँ थोड़ी दूर पहले हरियाणा है और यहाँ के बाद आगे में वजीराबाद है। वजीराबाद के बाद इस दिल्ली में सारी गंदगी होती है। यहाँ के पानी को तो देख करके आपका मन करेगा कि यहाँ पे हम आकर के बैठे आराम से। यहाँ के पानी में नहाते भी हैं लोग, हम भी नहा सकते हैं। यहाँ के पानी में कोई दोष नहीं है। अगर कोई दोष है तो वो अरविंद केजरीवाल जी के उस नियत में दोष है जो एक मिनट में बोलते हैं कि हरियाणा से गंदगी आ रही है, एक मिनट में बोल देते हैं कि उल्टी नदी बह रही है, उत्तर प्रदेश से गंदगी आ रही है। मैं समझता हूं जिस नियत के साथ अरविंद केजरीवाल ने ये आरोप लगाए हैं, उसी के लिए मैं यहाँ खड़ा होकर Aaj Tak के मार्फत पूरे देश से बात कर रहा हूँ, दिल्ली से बात कर रहा हूँ। ये पानी बिल्कुल स्वच्छ है। ज़्यादा इधर जाऊंगा तो मैं कपड़ा निकाल के इसमें स्नान कर सकता हूँ।
हम्म,
आप बताइए, यहाँ सौरभ जी भी बैठे हैं, कैसे बात करते हैं ये लोग। ये जगह जगह जो जगह है यहाँ पे लाखों लोग छठ करते हैं। जरा इधर हटना भैया, बाबू जरा इतना हटना। यहाँ पे लाखों लोग छठ करते हैं इस तट पे, तब भी पानी साफ है। और जहाँ पे छठ नहीं होती है वहाँ पानी गंदा है, लेकिन बैन छठ होगा, नाले बैन नहीं होंगे। यहाँ पे तारबंदी लगी हुई है, सबके लोगों को खतरा है। ऐसे में दिल्ली सरकार के अरविंद केजरीवाल मुखिया मुख्यमंत्री जी को आप ये दृश्य बताइए और उनको बोलिए अपनी कमी को स्वीकार करना सीखे।
ठीक है, मैं मैं इस पर जवाब ले लेती हूं। सौरभ भारद्वाज जी, मनोज तिवारी इस वक्त पानी में ही खड़े हैं, यमुना नदी में ही उनकी मौजूदगी है और वो कह रहे हैं हरियाणा से पानी जहां छोड़ा जाता है वहां पर तो पूरी तरह से स्वच्छ है यमुना नदी, लेकिन उल्टी
दिल्ली के लोगों को मौत बांटना ठीक नहीं।
देखिए
यमुना बहती है क्या, जो आरोप आम आदमी पार्टी की ओर से लगाया जा रहा है अपनी जिम्मेदारी से पल्ला झाड़ने के लिए, जो आरोप वो लगा रहे हैं।
अब देखिए, आरोप जो वो लगा रहे हैं वही आरोप आप लगा रही हैं, मगर समस्या ये है कि ये सच्चाई जितने भी वैज्ञानिक हैं जो नदियों को समझते हैं, पढ़ते हैं, आप उनको बुला लीजिए। विमलेंदु झा नहीं है वो आदमी, आप उनको बुला लीजिए। आई I T के लोग रिसर्च कर चुके हैं इसके ऊपर, बाकायदा कई स्टडीज हैं, बाकायदा इंडस्ट्रियल वेस्ट सोनीपत पानीपत से खास तौर पर यमुना के अंदर छोड़ा जाता है। और पिछले दो दिन में मैं आपको बताऊं, दो दिन में दिल्ली के अधिकांश इलाकों में पानी इसलिए नहीं आया क्योंकि पीछे से इंडस्ट्रियल वेस्ट इतना सारा भेजा गया कि यमुना के अंदर अमोनिया की मात्रा बढ़ गई, तो उसको फिल्टर करना भी पॉसिबल नहीं था, इसलिए करीब डेढ़ दिन दिल्ली में पानी नहीं आया। और छठ से पहले खास तौर पे कहा जाता है कि बड़ी मात्रा में पीछे से पानी छोड़ा जाए ताकि यमुना का लेवल थोड़ा बढ़े।
हम्म
थोड़ा लेवल जब बढ़ता है तो जो है इंडस्ट्रियल वेस्ट थोड़ा डाइल्यूट हो पाता है, तब लोग जाके छठ मनाते हैं। आज शाम से हरियाणा पानी छोड़ना शुरू करेगा, साफ पानी, और ये कल तक जो है इसका लेवल बढ़ जाएगा।
गलत।
मनोज तिवारी ये बात जानते हैं, हर बार छठ से पहले पानी छोड़ा जाता है।
नहीं तो क्या सौरभ आप ये कहना चाह रहे हैं कि छठ छठ के कार्यक्रम को देखते हुए हरियाणा की ओर से आज तो साफ पानी छोड़ा जाएगा?
हाँ, हर साल।